हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हाजिर है फिर से आपके लिए एक नया यूज़फुल और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके। रोज़ किचन का काम करते करते हम बोर हो जाते हैं, लेकिन फिर भी काम तो करना ही है। और यही काम जब हम छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स को यूज़ करके करते हैं तो हमारा समय तो बचता ही बचता है, साथ ही साथ हमारा जो पैसा है वो भी बच जाता है। क्योंकि आजकल महंगाई इतनी बढ़ गई है कि हर काम हमें बहुत ही किफ़ायत से करना पड़ता है, तभी जो हमारा घर है वो अच्छे से चलता है। तो आइए अब ज़्यादा बातें ना करते हुए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले जो हमारी टिप्स है वो है इस तरह के चमचे वगैरह को लेके। जब भी हम खाना वाना बनाते हैं तो इसको या तो हम इस तरह से गैस पे रख देते हैं, क्योंकि बार बार हमें सब्ज़ी चलाना होता है, या फिर हम प्लेट पे रख देते हैं, या प्लेटफॉर्म में इस तरह से रख देते हैं। तो इससे हमारा जो जो भी जगह होती है वो तेल वगैरह से गंदी हो जाती है। तो अगर इस तरह से हम प्लेट में रखेंगे तो एक प्लेट हमें धोने के लिए और हो जाएगी। तो आखिर हम ऐसा क्या यूज़ करें कि जिससे जो है वो हमारा ना प्लेटफॉर्म गंदा हो, ना हमारी प्लेट गंदी हो और ना ही गैस पे हमें रखने की ज़रूरत पड़े। तो हमें लेना है इस तरह से एक क्लॉथ पिन। ये तो हर घर में होती है और इसको जब भी आपको चमचे वगैरह को या झारे को रखना हो तो इस तरह से फंसा के और उसको रख दें। तो ऐसे में ना तो आपका जो प्लेटफॉर्म है वो गंदा होगा और ना ही आपको प्लेट की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपको गैस पे रखने की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरह से आप इसको रख सकती हैं। तो आशा है आपको ये जो टिप्स है वो हमारी पसंद आई होगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। अगली जो टिप्स है वो है इस तरह की मटर को लेके, क्योंकि अब सर्दियाँ जाने वाली हैं और मटर का सीज़न भी है जो अब ख़त्म होने वाला है। तो ऐसे में हमें साल भर के लिए जो मटर है वो हमें स्टोर करनी होती है। तो ऐसा हम क्या करें कि जो मटर है वो हमारी साल भर तक ख़राब ना हो। तरीके तो बहुत सारे हैं और बहुत सारे तरीके आपके साथ शेयर भी किए हैं और ये जो तरीका है ये भी एकदम न्यू है। तो आप ये इस तरीके से अगर आप मटर को स्टोर करेंगे तो जो आपकी मटर है वो कभी भी ख़राब नहीं होगी। तो हमें ज़्यादा कुछ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस हमें लेना है थोड़ी सी हल्दी और इस हल्दी में हम डालेंगे वाइट विनेगर। तो बस इन दोनों चीज़ों से ही हम जी जो मटर है उसको हम स्टोर करेंगे। तो अगर आपको ज़्यादा मटर स्टोर करनी है तो आप किसी बर्तन में इसको मिलाएं। मैं थोड़ी सी आपको वीडियो बनाने के लिए ही केवल आपको बता रही हूँ, क्योंकि मैंने पहले से ही मटर को जो स्टोर करके रखा हुआ है। और ये जो दोनों चीज़ों का जो पेस्ट है वो इस मटर पे हमें इस तरह से लगाना है। मतलब इस तरह से आपको लगाना है कि सारी मटर पे इसकी जो कोटिंग है वो अच्छे से हो जाए।
और ये सारी जो काम है वो हमें हाथों से ही करना है, क्योंकि अगर हम किसी चम्मच वगैरह से इसमें मिलाएंगे तो ये अच्छे से मिक्स नहीं होगी। तो बस हाथों से ही हमें बस इसको अच्छे से मिला लेना है। बस ये हमारा मटर अच्छे से स्टोर हो गया। अब इसको रखने के लिए हमें पड़ेगी एक डब्बे की या बोतल की ज़रूरत। तो यहाँ पे मैंने ये एक आइसक्रीम का डब्बा लिया है और इसमें इन मटर को डाल देना है और इसको अच्छे से बंद करके आप इसे फ्रीज़र में या फ्रिज में रख सकती हैं। तो आशा है ये टिप्स आपको पसंद आई होगी। बढ़ते हैं आगे। अगली जो टिप्स है वो भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। तो इस तरह के जो पेन होते हैं वो हर घर में होते हैं, क्योंकि पढ़ने वाले बच्चे जहाँ पे भी होते हैं वहाँ पे पेन तो होते ही हैं। तो आज पेन का भी मैं आपको बहुत ही अच्छा एक यूज़ बताने वाली हूँ जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो ये पेन लिखने के बाद जब इसकी जो इंक है वो ख़त्म हो जाती है तो हम क्या करते हैं, इसको फेंक देते हैं। तो आप इसको फेंके नहीं, आपको क्या करना है, इसकी जो कैप है वो ले लेनी है। ये कैप जो है वो हमारे बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो जो भी आपके पास पेन जो है वो ख़राब हो जाए, आप सारी कैप निकाल के रख लें और इस कैप का हम यूज़ करेंगे क्लॉथ पेन बनाने में। तो कपड़े तो हर घर में सूखते ही हैं और उनको उनमें लगाने के लिए क्लॉथ पेन हम ख़रीदते ही हैं। तो आज मैं आपको ये कैप का एक ये बहुत ही अच्छा यूज़ है, आप देख सकते हैं। जब भी आप तार पे या रस्सी पे कपड़े फैलाएं तो क्लॉथ पेन की जगह आप ये जो कैप है वो यूज़ कर सकती हैं और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, इससे कपड़े जो है वो आपके उड़ेंगे नहीं। तो आशा है आपको ये जो टिप्स है वो भी हमारी पसंद आई होगी। अब बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ। आपने देखा होगा कि ये जो जॉइंट होते हैं ये इसमें कई बार काले काले निशान पड़ जाते हैं, कोहनी है या एड़ियाँ हैं या जो भी चीज़ें हैं, मतलब यहाँ पे अक्सर सर्दी की वजह से या किसी और कारणवश भी यहाँ पे कालापन आने लगता है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है। तो मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताऊंगी जिससे ये जो जोड़ हैं ये आपके जो काले हो गए हैं वो एकदम से बढ़िया हो जाएंगे, जैसे कि सबके होते हैं उसी तरीके के, यानी जो कालापन है वो एकदम से हट जाएगा। तो आपको यहाँ पे लेना है कच्चा दूध। ध्यान रहे आपको दूध कच्चा ही लेना है, उबला हुआ नहीं लेना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कच्चा दूध लिया क्योंकि ये जो रेमेडी है जितनी बहुत थोड़ी सी लगती है आपको, जितना बनाना हो उसके हिसाब से आप दूध ले सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कोलगेट, वाइट वाला ही लेना है आपको, कोई और नहीं लेना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा डाला है मैंने और इसको अच्छे से हम हाथों से ही मिक्स करेंगे।
और जब भी आप नहाने जाएं उसके आप आधा घंटे या एक घंटे पहले इसको अपने हाथ में, पैर में, घुटने में या गले पे जहाँ पे भी आपका कालापन है वहाँ पे अगर आप इसको लगा लेंगी तो आपकी जो स्किन है वो अच्छी हो जाएगी, जो कालापन है वो एकदम से हट जाएगा। और मिक्स करने के बाद आप जहाँ जहाँ पे जैसे ये हाथों में, उंगलियों में यहाँ पे काला काला हो जाता है, कोहनी में हो जाता है, घुटनों में हो जाता है, तो इस वहाँ पे आप इसको लगा लेंगी तो रेगुलर यूज़ करने से आपके जो ये सारी चीज़ें हैं वो उन पे से कालापन जो है वो हटने लगेगा। तो ये एक नेचुरल हो, होम रेमेडी है, आपको इसमें कुछ भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं, बस थोड़ा सा कोलगेट लगेगा, ज़रा सा कच्चा दूध, और आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। अगली जो ट्रिक है वो है जो घर में साफ़ सफाई होती है उसको लेके। तो यहाँ पे हम आपको एक सॉल्यूशन बनाना बताएंगे जो कि चाय पत्ती से बनेगा। इसमें हमें ज़्यादा कुछ भी नहीं लेना है। तो यहाँ पे चाय पत्ती को हमने अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब इसको हम छान लेंगे और जो चाय पत्ती है उसको फेंकना नहीं है, उसको आप सुखा के अपने पेड़ पौधों में उसको यूज़ कर सकती हैं। तो यहाँ पे हमें बस चाय पत्ती लेना है और इसके अलावा एक और चीज़ जो हम यूज़ करेंगे वो लेना है। तो यहाँ पे हमने चाय पत्ती को कटोरी में छान लिया है और इसमें डालेंगे हम टेलकम पाउडर। तो थोड़ा सा ही लेना है और इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब पानी ये गर्म रहे तभी इसको अच्छे से हमें मिक्स करना है। उसके बाद जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसको हम भर लेंगे एक स्प्रे बॉटल में। और उसके बाद जैसे कि आपके डाइनिंग टेबल है या आपका जो ड्रेसिंग टेबल है, शीशा है, उसका बाथरूम में जो शीशा लगा होता है वो सारी चीज़ें आप इसको अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। और इसको हम यूज़ कर सकते हैं अपने जो कर्टन होते हैं, पर्दे होते हैं उस पर भी, क्योंकि थोड़ी सी स्मेल अगर उसमें से आ रही है सर्दी की वजह से या सीलन की वजह से तो वो भी रिमूव हो जाती है। और इसकी खुशबू से मच्छर वगैरह जो होते हैं, जो पर्दों में छुपे होते हैं, वो भी भाग जाते हैं। यानी कि ये एक ऐसा सॉल्यूशन है जिससे कई सारी प्रॉब्लम जो है वो हमारी सॉल्व हो जाती है। तो आप देख सकते हैं मैंने डाइनिंग टेबल का जो कांच है वो साफ़ किया है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी शाइनिंग आ गई है। और इसको बनाने में हमारा कोई भी पैसा खर्च नहीं हुआ है। चाय पत्ती जो हर घर में होती है बस वही हमने ली है। और आप देख सकते हैं जो ड्रेसिंग टेबल है ये कितनी गंदी है, इसमें दाग लगे हुए हैं और इसके ऊपर मैंने इसको स्प्रे किया है। और स्प्रे करने के बाद इसको बस हमें एक न्यूज़पेपर से साफ़ करना है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसको जो हमारे घर में रहती हैं और जिससे ये हमारे सारे काम हो जाते हैं। तो इसके लिए हमें बाहर से कोई भी चीज़ ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
और इन्हीं चीज़ों को यूज़ करके हम अपने घर को साफ़ सुथरा रख सकते हैं, बढ़िया से ऑर्गेनाइज़ रख सकते हैं और जो हमारा घर है वो हमें भी साफ़ सफाई करने में अच्छा लगता है क्योंकि हमने घर की चीज़ें ही यूज़ की हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। कई बार ऐसा होता है कि शर्ट पैंट हम धो देते हैं और उसमें पैसे रखे होते हैं, वो गीले हो जाते हैं। अब इसको हम धूप में रखते हैं तो हमें निगरानी करने की ज़रूरत होती है, उड़ नहीं जाए या फिर कोई ले नहीं जाए। और प्रेस से सुखाते हैं तो भी डर लगता है कहीं ये नोट जो है वो जल नहीं जाए। तो आज इसको मैं आपको एक अच्छे तरीके से सुखाना है, इसका तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे हमने लिया है तवा और इसको बस ये समझ लो कि तीस सेकंड के लिए इसे गर्म किया है और गैस हम कर देंगे बंद। इस पर डाल देंगे हम थोड़े से चावल, क्योंकि तवा हमारा गर्म हो चुका है और जो चावल डाले हैं ये भी हल्के से गर्म हो जाएंगे क्योंकि तवा हमारा गर्म है और ज़्यादा गर्म नहीं करना है। गैस को आप ध्यान से आप बंद कर दें और इसके ऊपर आप डाल देंगे ये जो नोट हमारा गीला हो गया है वो। और आप देखेंगे कि कुछ सेकंड में ही जो आपका नोट है वो बढ़िया से सूख गया है। इसको थोड़ा सा दोनों साइड आप पलटते हुए हाथों से इस तरह से दबाते हुए इसको आप थोड़ा सा इस तरह से प्रेस करेंगी तो आप देखेंगे कि जो आपका नोट है वो एकदम से जैसा पहले था वैसा ही हो गया है। और इसको आप देख सकते हैं सुखाने में हमें कोई भी मेहनत नहीं लगी है। तो ये बहुत अच्छी ट्रिक है, इसको आप यूज़ करके देखना, आपको सच में ये जो ट्रिक है वो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आप देख सकते हैं इसका जो पानी है वो सूख गया है और चावल भी हमारे गीले नहीं हैं, वो भी सूखे हुए हैं और ये काम हमारा बढ़िया से हो गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छा तेल बनाने बताने जा रही हूँ। इस ये तेल की खासियत ये है कि जिसको भी हाथ पैरों में जोड़ों में दर्द होगा तो ये तेल जो है वो उस दर्द को एकदम से खींच लेगा और आपको ऐसा लगेगा कि आपके कहीं दर्द था ही नहीं। तो ये मैजिकल तेल बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ी है प्याज की, सरसों के तेल की, थोड़ी सी अजवाइन, काली मिर्च और लहसुन। बस इस चार चीज़ के यूज़ से हम ये तेल आपको बताएंगे। लेकिन इसकी प्रोसेस आप ध्यान से देखना, क्योंकि अगर सही प्रोसेस नहीं होगी तो जो चीज़ें हैं वो अच्छे से वर्क नहीं करेंगी। तो सरसों का तेल हमने गरम कर लिया है। तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे अजवाइन, क्योंकि अजवाइन को मतलब भुनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो सबसे पहले इसमें हम अजवाइन डाल देंगे और इसको अच्छे से हम भूनेंगे। और थोड़ी सी जो पाँच से पाँच से छः हमने काली मिर्च ली है वो भी डाल देंगे। इन दोनों को अच्छे से हम भुनने देंगे और जो बाकी चीज़ें हैं वो इसके बाद हम डालेंगे। तो यहाँ पे जो अजवाइन है वो हमारी अच्छे से भुनने लगी है। गैस को आपको धीमा ही रखना है और जितनी क्वांटिटी में आपको तेल बनाना है उसके हिसाब से आप ले लें। तो मुझे तो केवल वीडियो बनाना था, आपको दिखाना था, इसलिए मैंने थोड़ा बनाया है क्योंकि मेरे घर में कोई ऐसा है नहीं जो ये तेल यूज़ करे। तो थोड़ा सा मैंने बना के रखा है, कभी दर्द होने लगता है हाथ पैरों में तो वहाँ पे लगा के इसे हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमने डाला है इसमें प्याज, लहसुन अभी हमने इसके साथ ही डाल दिया है और दोनों को अच्छे से हम भुनने देंगे। आँच हमें धीमी ही रखनी है और उसको चलाते रहेंगे। और ध्यान रहे कि प्याज को हमें बहुत ज़्यादा जलाना भी नहीं है और कच्चा भी नहीं रखना है, मतलब एकदम डार्क ब्राउन करना है और काला नहीं करना है, क्योंकि अगर काला कर देंगे तो फिर जो प्याज के जो गुण हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इसको अब अच्छे से हम धीमी आंच पे भुनने देंगे और ये बढ़िया सा जो तेल है वो हमारा तैयार हो जाएगा। और जिसको भी घर में ये प्रॉब्लम है कि उनको इतना ज़्यादा दर्द होता है कि वो खड़े नहीं हो पाते हैं, अगर खड़े हो जाते हैं तो बैठ नहीं पाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा जॉइंट पेन होता है, तो उनके लिए ये जो तेल है वो बहुत ही ज़्यादा वरदान है, क्योंकि इसमें हमने अजवाइन डाली है, लहसुन डाला है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो दर्द को एकदम से खींच लेती हैं। और प्याज में भी कुछ ऐसे गुण होते हैं जो दर्द को कम करते हैं, सूजन को कम करते हैं। आपने देखा होगा प्याज की सिकाई सूजन में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो यानी कि ये सारी चीज़ें जब हम तेल में मिक्स करेंगे तो ये तेल जो है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का बन जाएगा। तो अब ये तेल हमारा तैयार हो गया है, इसको अब हम ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद इसको यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगी, वीडियो आपको ज़रा भी स्किप नहीं करनी है। तो अब इसको हम ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसको हम एक छन्नी की मदद से छान लेंगे। तो तेल ठंडा हो गया है, इसको अब हम छान लेंगे। और छानने के बाद फिर हमें क्या करना है कि इसको वैसे भी आप चाहें तो इसको अपने हाथों में मालिश कर सकते हैं धीरे धीरे करके, लेकिन आपको जब भी इसे लगाना हो तब आप इसको हल्का सा गुनगुना कर लें। और अगर किसी को ज़्यादा दर्द हो रहा है, सूजन है, तो उसके लिए इसको कैसे यूज़ करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे जैसे कि हड्डी में ज़्यादा दर्द होता है तो इसको धीरे धीरे गुनगुना गुनगुना इसको मालिश करनी है इस तरह से। और इस तरह से आप सर्कुलर मोशन में इसको मालिश कर सकते हैं। और उसके बाद अगर आपको जैसे कोई बूढ़े बुज़ुर्ग हैं तो उन्हें कैसे यूज़ करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो हम ले लेंगे यहाँ पे एक कॉटन और कॉटन को अच्छे से इस तरह से फैला लेंगे और जहाँ पे भी दर्द है वहाँ पे इस तरह से तेल में भिगा के और उस जगह पे हम इसे रख देंगे। और रखने के बाद इसके ऊपर हम लगा देंगे कोई भी पॉलीथिन हो उसको, और उसके बाद हम ऊपर से बांध देंगे कोई कपड़ा ताकि ये अपनी जगह से हिले नहीं। तो ऐसा करके अगर आप करेंगी तो आपका जो आप इस ये काम आप करें रात में, आप सुबह देखेंगे कि आपका जो सूजन है, जहाँ पे भी आपको दर्द था, सूजन थी, वो एकदम से कम हो गई है और रेगुलर यूज़ से आपका जो दर्द है वो एकदम से चला जाएगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।